हेलो दोस्तों, नमस्ते, कैसे हो आप सब? तो दोस्तों फिर से लेकर आ गई हूँ आप लोगों के लिए बहुत ही यूज़फुल से tips and tricks और यूनिक से आइडियाज़ जिनको अपनाकर घर के सारे काम हो जाएंगे बहुत ही ज़्यादा आसान। तो वीडियो को फुल वॉच कीजिए, पसंद आती है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए देरी ना करते हुए स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहली टिप है मेरी स्लीपर को लेकर। अक्सर क्या होता है, हम ट्रैवल पर जाते हैं जिसमें क्या बैग में तो हम कपड़े रख लेते हैं, लेकिन स्लीपर और बच्चों के शूज़, बड़ों के शूज़ भी लेकर जाना ज़रूरी होता है। लेकिन एक बहुत बड़ी टेंशन हो जाती है कि हम इन स्लीपर को बैग में किस तरह से अरेंज करें। तो उसके लिए ही मैं बहुत ही यूज़फुल सी टिप बता रही हूँ आपको। आपको क्या करना है, आपके पुराने जो सॉक्स पड़े हों उनका आपको यूज़ करना है और इस तरीके से स्लीपर हो गई, शूज़ हो गए, उनको आपको पहना देना है। और पहना के आप पॉलीथिन में डाल दीजिए इनको। पॉलीथिन में डालने के बाद अपने बैग में कहीं पर भी आप इनको रख दीजिए, साइड वाले जेब पॉकेट में, कैसे भी आप इनको अरेंज करके ईजिली ले जा पाओगे। तो ये बहुत ही यूज़फुल टिप है हर लेडीज़ के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा काम आती है। बहुत टेंशन रहती है कि हम कपड़ों को तो हमने अरेंज करके रख लिया अपने बैग में, लेकिन इन चप्पलों को, इनको जूतों को कहाँ पर रखें। तो ये वाली टिप आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, देखने में भी गंदे नहीं लगेंगे, ना ही आपके कपड़े ख़राब होंगे और ओल्ड सॉक्स है तो उनका भी यूज़ हो जाएगा। कैसी लगी टिप कमेंट में ज़रूर बताइएगा और अच्छी लगे तो एक लाइक कर दीजिए। तो चलिए दूसरी टिप देख लेते हैं दोस्तों। दूसरी टिप है मेरी हैंड ब्लेंडर को लेकर। इसका बहुत ज़्यादा हम यूज़ करते हैं, सब चीज़ों में यूज़ यूज़ आता है और ज़्यादातर तो मक्खन घी बनाने में इसका बहुत ही यूज़ करते हैं। लेकिन क्या होता है ना, इसका कोई कवर नहीं होता है और ये ऐसे रखा रखा गंदा हो जाता है। हम इसको वॉश कर लेते हैं और पानी की वजह से इसकी ब्लेड है जो भी ख़राब होना स्टार्ट हो जाती है। तो उसके लिए मैं देखिए कितना जुगाड़ू वाला आइडिया आपको बता रही हूँ दोस्तों। तो सबसे पहले तो आपको इसकी वायर को अंदर की साइड अच्छे से लपेट देनी है ताकि वायर कोई कटे फटे नहीं। तो और उसके बाद में इसका कवर बनाना है अपने घर की चीज़ों से। तो देखिए यहाँ पर ले लेनी है आपको बच्चे की टी शर्ट, फुल स्लीव्स की टी शर्ट लेनी है जो कि ख़राब है, वेस्ट है, जिसका आप यूज़ नहीं करते हो, और उसकी एक स्लीव्स को निकाल लेनी है। ऊपर का पोर्शन रहेगा जो शोल्डर का वो तो कटा हुआ होगा, लेकिन जो नीचे का रहेगा ना उसमें आप लगा दीजिएगा रबड़। रबड़ नहीं लगाते हो तो नॉट लगा दीजिए और उसको उल्टा करके आप इसमें डालोगे ना तो वो बिल्कुल सीधे तरीके से कवर हो और इस तरीके से बन जाएगा ये हमारा ब्लेंडर वाला कवर। मार्केट से हमें लाने की कोई ज़रूरत नहीं है, घर की ओल्ड टी शर्ट से ही हमने कितना अच्छा सा इसका कवर बना दिया है और इससे ये ब्लेंडर है जो गंदा भी नहीं होगा, ना ही इसकी ब्लेड ख़राब होगी। जब आपको इसका यूज़ करना है तब आप इसको निकालिएगा और यूज़ कीजिए और फिर उसको वॉश करने के बाद अच्छे से सुखाकर और फिर इसी में जो ये स्लीव्स है इसी में पहना कर रख दीजिए। तो कितना बढ़िया सा आइडिया ना दोस्तों, दिमाग में नहीं आता है, लेकिन अगर आप ये चीज़ ट्राई करोगे तो ये बिल्कुल साफ़ सुथरा रहेगा। कैसा लगा आइडिया ज़रूर बताइएगा। तो चलिए नेक्स्ट आइडिया देख लेते हैं। नेक्स्ट टिप है दोस्तों इस तरीके की पॉलीथीन को लेकर। कोई भी बैग होता है, जैसे कि नमकीन के जो जिपलॉक वाले बैग आते हैं वो ले लीजिए, या फिर इस तरीके की सोया चंक्स का पैकेट आया था उसमें ये अंदर पॉकेट निकला था, तो इसका यूज़ मैं आपको बता रही हूँ। अगर आपके पास भी ऐसे ही पैकेट है तो उनको फेंकिएगा नहीं, बहुत ही यूज़फुल से होते हैं ये। तो आप इनमें डाल के रखिए <clears throat> अपने फ्रिज में सब्जियों को स्टोर करने के लिए, बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल सा है ये। तो अगर आप इस तरीके से ना सब्जी रखोगे तो आपकी सब्जी बहुत फ्रेश रहेगी और आपका फ्रिज भी ऑर्गेनाइज रहेगा। अगर आपके फ्रिज में स्टोरेज की कमी है ना तो इस तरीके के जो बैग होते हैं उनका आप यूज़ कीजिएगा। हरी मिर्च, टमाटर, हरा धनिया सब कुछ आप इसमें डाल के रख दीजिए। जिपलॉक वाला बैग हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो ये वाला आइडिया भी कैसा लगा, अच्छा लगे तो लाइक किए बिना बिल्कुल मत जाइए। तो चलिए दोस्तों नेक्स्ट आइडिया देखते हैं। नेक्स्ट आइडिया है मशरूम के खाली जो बॉक्स आता है उसको लेकर। इसका कोई लिड नहीं आता है और इसको हम ऐसे ही वेस्ट समझकर फेंक देते हैं। तो आप इसका यूज़ कीजिए अपने बाथरूम में, अपने ड्रेसिंग टेबल पर अरेंज करके रख दीजिए। सारा सामान इसमें अरेंज कर दीजिएगा, लोशन हो गया, ऑयल हो गया, कोई सा भी सामान आप इसमें रख दीजिए, बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेगा, अरेंज रहेगा। तो यहाँ पर बस आपको सिंपली इसमें रबड़ लगा देनी है जिससे कि इसके पार्टीशन बन जाए। अगर रबड़ का यूज़ नहीं करते हो तो इसमें टेप लगा दीजिएगा, या ब्लैक टेप, वाइट टेप, जैसा भी आपको अच्छा लगे वैसे आप इसके पार्टीशन बना लीजिए। और पार्टीशन बनाने के बाद में देख लीजिए आप इसका लुक कितना अच्छा आ रहा है। और हम जिसको फेंक देते हैं ना ख़राब समझकर, और ये बिल्कुल ऐसा नॉर्मल सा होता है, जल्दी ख़राब भी हो जाता है ना, तो कोई टेंशन नहीं है, फिर दोबारा से आए तो दोबारा से यूज़ कर लीजिए। तो कैसा लगा ये वाला आइडिया भी बताइएगा ज़रूर। तो चलिए इसी से मैं दूसरा आइडिया और दिखाती हूँ आपको। तो दोस्तों ये हमारे घर में आते ही रहते हैं सर, सर्दियों में मशरूम बहुत ही ज़्यादा हेल्थ के लिए बहुत अच्छी होती है, पौष्टिक होती है, बच्चों को भी मशरूम का ज़्यादा सेवन कराना चाहिए। तो ऐसे ही मैंने बहुत सारे ये इकट्ठे करके रखे हुए थे। तो बस ये क्या आता है ना कि थोड़ा सा ये इसकी जो आ, ये ये होता है ना, तो ये मतलब ऐसा होता है कि जल्दी से ही टूट जाता है, लेकिन इससे कोई टेंशन नहीं है, दोबारा यूज़ कर लीजिएगा अगर टूट भी जाए तो, लेकिन जब तक काम चलता है तो चला लीजिएगा। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ इसको सिंक का आ, साबुन वगैरह रखने के लिए। तो ये देखिए यहाँ पर मैंने लगा दिया ये दो रबड़, टेप भी लगा दीजिएगा आप, रबड़ हो तो रबड़ लगा दीजिए। इस तरीके से मैंने दो अटैच कर दिया है इसमें। और अब ये बन गया है हमारा सिंक के रखने का जो साबुन वगैरह जेल वगैरह रखते हैं ना, वो रख दीजिए आप आप इसमें, और साथ में रख दीजिए स्क्रबर। तो यहाँ पर मैंने देखिए जेल यूज़ करते हैं तो जेल की बॉटल इसमें रख दीजिए और साथ में रख दीजिएगा स्क्रबर। स्क्रबर रखने से क्या होगा ना कि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो रिश्ता रहेगा और आप साबुन का यूज़ करते हो तो वो साबुन गीला भी नहीं होगा और जल्दी से ख़त्म भी नहीं होगा। तो इस तरीके से आपके पास भी जो भी स्क्रबर हो आप इसमें डाल के रख दीजिए। तो ये बन गया है बहुत ही सुंदर सा हमारे बर्तन धोने का पूरा आइटम इसमें आ गया है, बाहर से कुछ भी लाने की ज़रूरत नहीं है। तो कैसा लगा ये वाला आइडिया कमेंट में बताइएगा ज़रूर। तो चलिए दोस्तों लास्ट आइडिया भी देख लेते हैं, जो मैं आज मशरूम के खाली बॉक्स से ही बता रही हूँ आपको। ऐसे बहुत सारे आपके पास हों तो आप इनको रख, आप रखिए इनको फ्रिज में अरेंज करके सारी सब्जी आप इनमें स्टोर करके रख दीजिए। देखिए टमाटर हो गई, अदरक हो गई, हरी मिर्च हो गई, ऐसे आप फ्रिज में रखोगे ना तो फ्रिज काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा, ऑर्गेनाइज रहेगा। तो दोस्तों यही थी आज की वीडियो। आई होप आपको पसंद आई होगी। पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब किए बिना बिल्कुल मत जाइएगा। ऐसे ही useful tips and tricks मैं लेकर आती रहूँगी। ज़ीरो कॉस्ट ऑर्गेनाइज़र जो कि हमारे घर के पैसे बचेंगे बहुत सारे और दिमाग की बत्ती जलाकर सारे काम आसान हो जाएंगे। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।